दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Newsclick के कार्यक्रम Aaj ki Baat के साथ मैं उर्मिलेश। दोस्तों, इस बजट की एक सबसे बड़ी जो बात है जो मुझे नजर आई और जो आज़ादी के बाद शायद ही किसी सरकार ने ऐसा बजट पेश किया था। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं क्योंकि पिछले तकरीबन 30 वर्षों से मैं बजट को देख रहा हूं, एक पॉलिटिकल करस्पॉन्डेंट रहा हूं, लेकिन फिर भी आर्थिकी के प्रश्न को, अर्थव्यवस्था के प्रश्न को भी मैं पार्लियामेंट में या विधानमंडलों में जो कुछ पेश करने के पहले और पेश करने के बाद कहा जाता रहा है उसको पढ़ने की कोशिश करता रहा हूं। मुझे ऐसा बजट नहीं दिखाई पड़ा जिसमें सरकार ने जनता को, जनता के प्रति बिल्कुल बेफिक्री सरकार की दिखाई देती है। ऐसा लगता है कि ये सरकार हमारी, जिसको जनता ने चुना है और दो-दो बार चुना है, वो हमारे देश की जनता के प्रति बिल्कुल बेफिक्र है। उसको कुछ भी डर नहीं लगता जनता से। लोग कहते हैं कि लोकतंत्र में जो सरकार चुनकर आती है वो सिर्फ एक घटक से समाज के भयभीत रहती है और वो है जनता। लेकिन इस सरकार को जनता से कोई भय नहीं है, ये हमारा बजट बताता है। क्योंकि बजट के जो प्रावधान हैं और बजट की जो महत्वपूर्ण जो इसकी आर्थिकी या इसकी वैचारिकी है, अगर आप उसको देखिए तो ये बजट न तो किसान के लिए कोई फायदा दे रहा है, न तो आम गरीब लोगों को दे रहा है, खासकर राशन देने और जो आवास की, एक कमरे के आवास की जो योजना होती है उसके अलावा, और न तो ये मध्य वर्ग, जो मध्य वर्ग हमारा है, निम्न मध्य वर्ग है, न तो उसको कुछ दे रहा है, न तो नौजवान को दे रहा है। तो किसान, नौजवान, मध्य वर्ग और गरीब, इनको कुछ भी बड़ा हासिल नहीं हो रहा है। कुल मिलाकर ये बजट अपने देश के जो उद्योगपति हैं और उसमें भी बड़े उद्योगपति, कॉरपोरेट्स, ऐसा लगता है कि उनकी सेवा का, उनके मन माफिक तमाम प्रावधान करने का ये एक आर्थिक दस्तावेज है।
और इस बजट में मध्य वर्ग को जो इग्नोर किया गया है, नज़रअंदाज किया गया है, चलो किसानों के तो बारे में मान सकता हूँ कि मौजूदा सरकार किसानों को पसंद नहीं करती। देश में जो किसान समाज है, बुनियादी तौर पे वो शूद्र, जो हिंदू वर्ण व्यवस्था जिसके ये काफ़ी हिमायती मौजूदा जो हमारी सरकार है, इसकी जो राजनीतिक पार्टी चलाने वाली है, वो वर्ण व्यवस्था वगैरह को काफ़ी मानती है। तो हिंदू वर्ण व्यवस्था में जो माना जाता है सबसे जो अधिक हैं शूद्र हैं, और ये जो शूद्र हैं ये किसान हैं। जो दलित समाज अनुसूचित जाति जिसको कहते हैं वो वर्ण व्यवस्था से बहिष्कृत है, बाहर है। तो ये जो किसान जातियां हैं वो ज़्यादातर पिछड़ी जातियां हैं या पिछड़ों में जो थोड़ा अगड़े निकल गए हैं वो हैं। अपर कास्ट के भी कुछ सेक्शंस हैं किसानी में, लेकिन बहुमत किसानों का ओबीसी है, इसमें कोई दो राय नहीं। तो ये जो ओबीसी समाज है, जो किसान है व्यापक तौर पे, चाहे इसमें अपर कास्ट के भी लोग क्यों ना शामिल हों किसानों में, इनके लिए इस बजट में कुछ भी साफ दिखाई नहीं देता। बल्कि उनके लिए जो पहले किया गया था, पिछली बार भी किसान आंदोलन पिछले साल भी चल रहा था, लेकिन उस समय भी जो बजट एलोकेशंस थे उससे भी कम इस बार एलोकेट किया गया है। जैसे उदाहरण के तौर पे अब पीएम किसान सम्मान निधि एक है, आप जानते ही हैं, इसमें 2022-23 के इस बजट में जो 2021-22 के का जो संशोधित जो बजटीय एस्टीमेट था उससे भी उससे महज 4.6 परसेंट फोर पॉइंट सिक्स परसेंट उससे ज़्यादा इस बार एलोकेट किया गया है। अब सवाल यह है कि जो रियल इसका खर्च होगा वो कितना जाएगा, हो सकता है और कम जाए। तो आप एक वर्ष बाद अगर महज इतना ही इंक्रीज कर रहे हैं तो ये कहीं से भी किसानों के लिए बड़ी बड़े फायदे की चीज़ नहीं होने जा रहा है। अब इसके अलावा आप देखिए जो पीएम फसल बीमा योजना है, इस पर इस बार 15,500 करोड़ रुपए ये पहले इस बार है 15,500 करोड़ रुपए, लेकिन इसके पहले जो था 16,000 करोड़ था। तो 16,000 करोड़ से बढ़ाने के बजाय 15,500 करोड़ इस पर एलोकेट किया गया है। तो किसानों के हिस्से में, किसानों के लिए कोई अनुसंधान का काम, उनकी कृषि क्षेत्र के लिए, उनके एमएसपी को लेकर कोई बड़ा ऐलान, कुछ भी इस बजट प्रावधान में नहीं। सब्सिडी के मामले में भी काफ़ी हद तक कटौती ही दिखाई देती है। और इसके अलावा एक और बात, ऐसा लगता है कि किसानों को कि अगर अगर पूरे बजट में किसानों के मामले में देखा जाए तो सिर्फ एक बात जो नई दिखाई देती है कि किसी क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्र में अब खेतों के ऊपर द्रोण घूमा करेंगे। द्रोण, अब ये द्रोण आप जानते हैं कि विदेश से आयातित टेक्नोलॉजी के आधार पर पहले लाए गए, अब सुना है कि अपने यहाँ भी कुछ बनाने की कोशिश हो रही है। हो सकता है इसमें विदेश और देश के बड़े उद्योगपतियों का इन्वेस्टमेंट हो, तो द्रोण घुमाया जाएगा ताकि आप पहले खेती बाड़ी से अगर आप बहुत निराश हो रहे हों तो आकाश में द्रोण देखकर ये तय कर लें कि कुछ होने वाला है हमारे लिए, तो आपके लिए द्रोण की। अब सवाल इस बात का है कि जो कृषि अनुसंधान पर जो बजट एलोकेशन है उसमें कोई आ, आ, उसमें उसमें एलोकेट नहीं किया गया है, कोई बजटी प्रावधान ऊपर नहीं उठाया गया है। जब ऊपर नहीं उठाया गया है तो ये जो प्रावधान आप बता रहे हैं कि ऐसा किया जाएगा, ये जो आप एक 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 एक, एक झुंझुना दे रहे हैं द्रोण का, ये कहाँ से आएंगे? इनके विकास के लिए, इनके उत्पाद उत्पादन के लिए कहाँ से पैसा आएगा? वो इसमें दिखाई नहीं देता है जो मैं पढ़ सका। हालांकि मैंने मैं मुझे कहने में ये कोई संकोच नहीं है कि मैं आर्थिक मामलों का जानकार नहीं हूँ, लेकिन मैंने जितना तलाशने की कोशिश की उसमें मुझे ये दिखाई नहीं पड़ा। इसके अलावा दोस्तों, गरीब जो लोग हैं इस देश में, उनके लिए उनके लिए क्या है और निम्न मध्य वर्ग के लिए क्या है? उनके लिए कह रहे हैं कि भाई इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलपमेंट हम करेंगे और सरकार पैसा बड़े पैमाने पर, सरकार अपनी ओर से हर तरह की मदद देश विदेश के पूंजीपतियों के लिए खोले रखेगी कि भाई आप मदद हम देंगे आपको, आप जो कहेंगे, जिस चीज़ की गारंटी कहेंगे देंगे, लेकिन आप इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में हमारा साथ दीजिए। तो अगर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जैसे हाईवे बनेंगे, बड़े बड़े रोड्स बनेंगे, हाँ, तो कह रहे हैं कि इससे तो गरीबों का भी फायदा होगा। क्या फायदा होगा भाई? आप देखिए गाड़ी चलाइए उस पर, आप अच्छी अच्छी गाड़ियां आ रही हैं, अगर उतनी महंगी गाड़ियां नहीं खरीद सकें तो छोटी गाड़ी लेकर चलिए, आप टोल टैक्स दीजिए, आपकी रोज़ की जो आमदनी है उससे ज़्यादा टोल टैक्स आप दे देंगे। तो ये जो पहलू है, अब सवाल इस बात का है कि इसी को वो कह रहे हैं कि जब ऊपर के लोग, अमीर लोग, काफ़ी अमीर लोग जब धनी और होंगे तो वो ट्रिकल डाउन, यानी उनकी जो उनका उनका जो धन है वो नीचे की तरफ जाएगा, तो कुछ गरीबों को भी मिल जाएगा। दोस्तों, ये बड़ी दिलचस्प कहानी है कि मौजूदा सरकार ये चाहती है कि वो गरीबों को रोटी के कुछ टुकड़े देती रहे, जैसे राशन देने की बात जो है ना, आप गरीबों को गांव-गांव में, कस्बों में, ये राशन देने की बात। अब राशन जो है, और uttar pradesh के चुनाव के मद्देनज़र आप जानते हैं कि राशन बढ़ा दिया गया, राशन देने की अवधि बढ़ा दी गई। पहले था कि कोरोना काल में, और कोरोना जब ख़त्म होने लगा तो कई राज्यों में माना गया कि अब तो ख़त्म हो रहा है, लेकिन uttar pradesh के चुनाव के मद्देनज़र इस अवधि को बढ़ा दिया गया। तो राशन दिया जाएगा गरीबों को, कहीं कहीं कोशिश करके प्रोएक्टिव जहां थोड़ा बहुत सरकार या प्रशासन के लोग हैं, आवास भी उपलब्ध कराया जाएगा, किसी तरह से ईंटे का बना करके एक कमरे डेढ़ कमरे का बना दिया जाएगा। तो ये जो पहलू हैं, और ये भी संख्या आप देख लीजिए, अगर गणना कर लीजिए तो आप पाएंगे कि जो एस्टीमेट है, जो इनका एम ऑब्जेक्टिव है, वो हासिल नहीं होता। तो ऐसी स्थिति में जैसे आपने देखा होगा शौचालयों का, शौचालय बड़े पैमाने पर बनाए, लेकिन ऑपरेशनलाइज कितने हुए, ऑपरेशनलाइज कितने हुए? आप कल्पना कीजिए, एक जमाने में ऐसा लगता था कि पूरे देश में स्मार्ट सिटी बन जाएंगे, लेकिन स्मार्ट सिटी का क्या हुआ? कहीं स्मार्ट कोई सिटी दिखा? बेहाल हो गए सारे के सारे शहर। तो हमारा ये कहना है कि ये जो बनाया जा रहा है, जो ये सारे सब्ज़ बाग दिखाए जा रहे हैं, वो सब्ज़ बाग जो हैं दरअसल गरीबों के लिए एक रोटी या राशन की व्यवस्था करना, उनके लिए कुछ टुकड़े दे देना, और पूरे सारी की सारी जो संपदा है देश की वो अमीरों को दे जाना। दो सौ तिरसठ चौंसठ परसेंट तक उनका, उनकी आमदनी में इजाफा हुआ है। अगर देखा जाए हाल के वर्षों में, तो जो बड़े कारपोरेट हैं इस देश के, उनकी संपत्ति में दो सौ तिरसठ परसेंट, दो सौ चौंसठ परसेंट का इजाफा हुआ है। आप कल्पना कर सकते हैं। और गरीब की आमदनी घटी है। किसानों को कहा गया था, आपको याद होगा, इस देश के सर्वोच्च सिंहासन पर जो लोग बैठे हैं उन्होंने ऐलान किया था कि 2022, ये 2022 है, 2022 में किसानों की आमदनी दुगुनी हो जाएगी। हमारी जो जानकारी है और जो आंकड़े बताते हैं सरकार के कि 2015-16 में जो देश के किसानों की आमदनी थी उससे भी कम हो गई है, उससे भी कम हो गई है, तो दोगुनी कैसे होगी? तो ये एक बात मेरे एक मेरे दिमाग में एक बात उठती है कि आखिर वो क्या वजह है कि चुनाव के दौरान ये जनता को आ, क्या इस सरकार ने भेड़ बकरी मान लिया है? क्या उसने मान लिया है कि अखबार या टेलीविज़न गुणगान केवल गाएंगे बजट का, और गुणगान जब गाएंगे तो जनता वही समझेगी? क्या जनता को वो ये नहीं समझते कि उनके बाल बच्चे भी पढ़ते हैं लिखते हैं? वो अगर बजट पढ़ करके अपने घर के लोगों को और अपने समाज के लोगों को सुनाएंगे तो क्या वो बात उन तक नहीं पहुंचेगी कि इस बजट में क्या-क्या है? तो क्या जनता को भेड़ बकरी समझ लिया गया है कि वो कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते? पांच राज्यों में चुनाव हैं और सबसे महत्वपूर्ण उसमें uttar pradesh का चुनाव माना जा रहा है। uttar pradesh के इतने चुनौतीपूर्ण चुनाव के बावजूद अगर सरकार ने इस बजट को, इस बजट को इतना असंतुलित किस्म का बजट रखा है, इतना प्रो कैपिटलिस्ट बजट रखा है, इतना गरीब विरोधी बजट रखा है, इतना किसान से बिल्कुल उदासीन बजट रखा है, तो आखिर वजह क्या है? क्या उसे चुनाव की बिल्कुल चिंता नहीं है? आमतौर पे हर चुनाव से पहले जो बजट आता है वो थोड़ा प्रो पीपल किया जाता है, थोड़ा जनता के पक्ष में किया जाता है, चाहे सरकार जैसी भी हो। लेकिन इस सरकार का साहस देखिए, हम तो कहेंगे दुस्साहस देखिए कि उसने चुनाव के बीच में जो आ रहा है बजट, उसमें भी strong strong very pro corporate एक बजट लाने का एक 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 दमखम दिखाया है। तो हम तो यही कहेंगे दोस्तों कि इस बजट की राजनीति बहुत दिलचस्प है और बहुत खतरनाक है कि जनता को कुछ भी ना समझना, बिल्कुल उससे बेफिक्र होकर बजट के प्रावधानों को तय करना और कहना कि ये सारे जो चीज़ें की जा रही हैं वो 25 साल के बाद आपको स्वर्ग देंगी। यानी अपने वक्त पर सरकार तो नर्क दे रही है, लेकिन कह रही है कि 25 साल बाद आपको स्वर्ग मिलने वाला है। आपको याद होगा पहले, आज से कुछ ही साल पहले, 5 साल पहले, 4 साल पहले कहा जाता था कि 2022 में दुगुनी हो जाएगी आमदनी, 2022 में अमुक हो जाएगा, इतने वर्ष से स्मार्ट सिटी बन जाएंगे। लेकिन आज हालात क्या हैं यूनिवर्सिटीज़ का, कॉलेजेस का, हेल्थ सेंटर का। अब आप कहेंगे कोरोना आ गया, कोरोना आ गया, कोरोना में इस देश के आम घरों से, आम घरों से, अब आपको मैं वो आंकड़ा पेश करना चाहता हूं दोस्तों, आम घरों से जितना टोटल जो बजट अपने देश का है, अपने मुल्क का जो बजट है इस बार, उससे तीन गुना भी, तीन गुना से भी ज़्यादा खर्च भारत की आवाम ने कोविड से अपने को बचाने पर खर्च किया। यानी आम लोगों ने, उसमें अमीर भी हैं, गरीब भी हैं, साधारण भी हैं, मध्य वर्ग के भी हैं, निम्न मध्य वर्ग के लोग, जो अपने घरों से रकम निकालकर, अपने बैंक खातों से पैसा निकालकर जो खर्चा किया है अपने और अपने खानदान को बचाने के लिए दवा, दवा दारू पर कोरोना में, वो अपने देश के मौजूदा बजट के प्रावधानों के तीन गुना ज़्यादा रकम है। सोचिए, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि स्टेट फेल किया है लोगों को प्रोटेक्ट करने में, उनके दुख दर्द में उनको छोड़ दिया, लोगों ने अपना बचाव अपने किया। प्राइवेट सेक्टर के अस्पतालों में निजी पंच सितारा बड़े लोग गए पंच सितारा अस्पतालों में, और गरीब जो है छोटे मोटे क्लिनिक में और अस्पताल में घूमते रहे। ये सारा हुआ है। तो दोस्तों, इस बजट की राजनीति बहुत खतरनाक है। इस बजट की राजनीति बताती है कि सरकार ने, सत्ता ने जनता को नज़रअंदाज ही नहीं केवल किया है, जनता की कोई उसे चिंता नहीं है। चुनाव के बावजूद तो क्या जनता सरकार के प्रति बिल्कुल बेफिक्र रहेगी कि सरकार जो कुछ कर रही है वो करने दो? इसी सवाल के साथ आज की चर्चा का मैं समापन करता हूं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।